नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Delhi विधानसभा चुनाव को देखते हुए जहां सभी पार्टी इस चुनावी दंगल में लग चुकी हैं, वहीं भारतीय जनता पार्टी ने अपने प्रचारक लिस्ट भी निकाल चुकी है और इसमें अमित शाह का भी नाम है, प्रकाश जावड़ेकर का भी नाम है, योगी आदित्यनाथ का भी नाम शामिल है। और वहीं आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अलग-अलग जगहों पर रैली की गई थी दिल्ली में और लोगों को संबोधित किया गया था, जहां योगी आदित्यनाथ थे। वहीं इससे अलग हटकर आपको ये बता दें कि पीएम Narendra Modi भी दिल्ली के इस चुनावी दंगल में दौड़ने के लिए शुरू हो चुके हैं और उन्होंने भी यही माहौल को देखते हुए कहीं ना कहीं कुछ मुद्दों को लेकर अपनी बात भी रखी है। अब आपको ये बता दें कि दिल्ली के कड़कड़डूमा में पीएम Narendra Modi एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे और जिस बात का डर था और जिस बात की लोगों को उम्मीद भी थी कि अगर पीएम Narendra Modi अगर बोलेंगे तो किन बातों को लेकर बोलेंगे, वही बातें सामने आती हुई भी दिखाई दे रही हैं। आपको बता दें कि शाहीन बाग का मुद्दा, जहां पर महिलाएं इक्यावन दिन से ऊपर बैठी हुई हैं, लगभग डेढ़ महीने से ऊपर हो चुका है, वहां पर महिलाएं धरने पर बैठी हैं, वहां एक बच्चे की जान भी चली जाती है सिर्फ और सिर्फ ठंड की वजह से। और इन मुद्दों को आ, सरकार कोई गंभीरता से लेती हुई नजर नहीं आ रही है। उनका मजाक, उन पर ही सवाल और उन्हीं पर ही प्रश्न लगाती हुई यहाँ पर दिखाई दे रही है। लोगों को थोड़ी सी तो उम्मीद थी कि पीएम Narendra Modi अगर दिल्ली में जनसभा को संबोधित करेंगे, अगर कुछ बोलेंगे तो अच्छा बोलेंगे, लेकिन वो उम्मीद भी कहीं ना कहीं बेकार साबित होती गई। शाहीन बाग का मुद्दा उठाया और उन्होंने सिर्फ इतना ही बोला कि ये अभी प्रयोग है। भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से इन मुद्दों को उठा रही है और चुनावी राजनीति में शाहीन बाग को एक राजनीतिक मुद्दा बनाया है, ये चाहती हैं कि इससे वोट पाएंगी और दिल्ली में वो राज करेंगी। जहां पिछली विधानसभा चुनाव में सिर्फ सत्तर सीटों में से तीन सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, क्या इस बार के विधानसभा चुनाव में वो तीन सीटें भी दर्ज कर पाएंगे? क्योंकि जिस तरीके से इन सभी के बयान सामने आते हैं उसे देखते हुए तो सिर्फ इतना ही साबित होता है कि भारतीय जनता पार्टी के पास कोई मुद्दे बचे ही नहीं है। शिक्षा का मुद्दा है, पानी का मुद्दा है, स्वास्थ्य का मुद्दा है, तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिन पर चर्चा होनी चाहिए। और दिल्ली में सबसे बड़ा मुद्दा प्रदूषण का है, जिसको लेकर आप आम आदमी पार्टी पर कई सवाल दागते रहते हैं, लेकिन आपने क्या किया है ये आपने कभी नहीं बताया है। तो ऐसे में पीएम Narendra Modi ने शाहीन बाग को एक प्रयोग बताया है कि जो विपक्ष पार्टियां हैं, यानी कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, शाहीन बाग के जरिए एक प्रयोग कर रही है और देखना चाहती है कि इससे वो वोट पा सकती है या नहीं। यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा है कि जो टुकड़े-टुकड़े करने में लगा हुआ है भारत का, उसी के साथ विपक्ष पार्टियां मिलकर राजनीति माहौल को पैदा कर रही हैं और वोट पाने की कोशिश भी कर रही हैं। यहाँ पर पीएम Narendra Modi ने ये भी कहा कि ये सिर्फ विपक्ष पार्टियां जनता को गुमराह भी कर रही हैं और जो विरोध करते हैं और जो हिंसा फैलाते हैं सरासर गलत है। इन्हें अभी समझ ही नहीं आया है कि नागरिकता संशोधन कानून है क्या और किस बिना पर वो वहां पर धरने पर बैठी हैं। तमाम आरोप पीएम Narendra Modi ने सिर्फ और सिर्फ शाहीन बाग के इस धरने पर लगा दिए। उनकी उन्होंने ना तो सुनी, ना सवाल जाने, ना ही उनको लेकर कुछ ऐसा बोला जिसके प्रति लोगों को भी लगे कि हाँ, दिल्ली में अगर पीएम Narendra Modi आए हैं तो कुछ जनता के हित की बात करेंगे, उनके कामों को लेकर बात करेंगे। लेकिन पीएम Narendra Modi ने भी वही काम किया और वही बातों को दोहराया जिस बात का लोगों को डर था। अब यहाँ पर प्रयोग बताया और प्रयोग बताते हुए उन्होंने कहा कि आप जितना देशद्रोहियों के साथ मिलकर हमें हराने की कोशिश करेंगे या हमें झुटलाने की या झूठा बताने की कोशिश करेंगे, हम उतना ऊपर उठेंगे और उतना ही बोलेंगे, ऐसा Narendra Modi ने कहा था। कहाँ तक ठीक है ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना? एक प्रधानमंत्री को जिस तरीके से वो बयान देते हैं और शाहीन बाग को वो दिल्ली के विधानसभा चुनाव में लेकर मुद्दा बनाते हैं, आप दूसरी पार्टी को कहते हैं कि वो मुद्दा बना रही है, लेकिन आप वाकई में क्या कर रहे हैं ये आपने नहीं देखा है। आपको सिर्फ शाहीन बाग का एक मुद्दा पकड़ लिया है, उसी पर चलना है। आपने ये तमाम मुद्दे छोड़ दीजिए कि दिल्ली में विधानसभा चुनाव है तो हम दिल्ली के कुछ ऐसे मुद्दे उठाएं जिससे जनता परेशान है। शाहीन बाग का मुद्दा तो आपने खामखा ही बना लिया है। अगर आपको बनाना ही है तो कुछ अच्छी बातें कीजिए। आप अपने ही भारतवासियों को देशद्रोही, आतंकवादी, गद्दार क्यों साबित करने में लगे हैं? और ऐसा ही Narendra Modi ने भी शब्दों का इस्तेमाल किया है। कहाँ तक सही साबित होगा, क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मुझे दीजिए इजाजत और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।